ROJGAR JSK में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं department of education Chandigarh administration की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में, जो कि जारी की गई है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऑफिशियल साइट का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप नोटिफिकेशन को भी रीड कर सकते हैं, अपने फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। आपका देखिए ऑनलाइन स्टार्ट हो गया है 26 फरवरी 2024 से, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली है 18 मार्च 2024। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, अगर आप नोटिफिकेशन रीड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर देखिए डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। आपको यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट डेट देखने को मिल जाएगा। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, नेम ऑफ द पोस्ट, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं आपकी कैटेगरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। किस कैटेगरी के लिए कितनी सीटें रिजर्व की गई हैं आप यहाँ से देख सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखिए 303 रहने वाली है। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, पे स्केल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए 9300 से 34,800, ग्रेड पे आपका देखिए 4600 और ले, लेवल जो कि 7 की पेमेंट रहने वाली है। अब यहाँ पे हम इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल देखने को मिल जाएगी। आप जिस भी सब्जेक्ट से अप्लाई कर रहे हैं, फॉर्म को फिल करने से पहले एक बार अवश्य अपनी इसेंशियल क्वालिफिकेशन को अवश्य देख लेंगे। यहाँ पे देखिए आपको नोट दिया गया है, बेसिक आईसीटी स्किल कोर्स आपके पास जो कि मैंडेटरी है, जो कि आपके पास होना चाहिए, जिसमें आप देखिए ट्रिपल सी दे सकते हैं। कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट जो कि 80 आवर का होना चाहिए, या आपके पास कोई जैसे डोएक से भी कोई कोर्स अगर आपने कंप्यूटर कोर्स किया है तो आप उसे भी जो कि प्रोवाइड कर सकते हैं, या आपने नाइलेट से भी कोई कोर्स किया है तो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। फॉर्म को फिल करने से पहले एक बार जो कि हम नोटिफिकेशन को अवश्य रीड कर लेंगे। अब यहाँ से हम अप्लाई का प्रोसेस देखेंगे। जैसे ही आप ऑफिशियल साइट पे आते हैं, जनरल और अदर के लिए देखिए एक हज़ार रुपये शुल्क रखा गया है। एससी कैटेगरी के लिए देखिए पाँच सौ शुल्क रखा गया है। अगर आप दिव्यांग हैं उस केस में आपको किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर टीजीटी, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना जो कि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। हमारा देखिए रजिस्ट्रेशन पेज जो कि ओपन हो चुका है। यहाँ पे application for the post of, यहाँ पे जो कि आप टीजीटी किसके लिए आवेदन करना चाहते हैं, जैसे TGT English, TGT fine arts, तो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो कि आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए फुल नेम, क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग अपना देखिए नेम फिल करेंगे। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ जो कि फिल करना है, इस कैलेंडर के माध्यम से अपना जो कि डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेंगे। यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करेंगे, सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके जो आपने ईमेल आईडी फिल किया आपको उस पर ओटीपी प्राप्त हो जाएगा। ओटीपी को आप यहाँ फिल करेंगे, वेरीफाई ईमेल ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाइड वाले ऑप्शन में देखिए ग्रीन टिक हो जाएगा। मोबाइल नंबर फिल करेंगे, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी को आप इसमें फिल करेंगे, वेरीफाई मोबाइल ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए ग्रीन टिक हो जाएगा। उसके बाद देखिए अपना आधार कार्ड नंबर जो कि आप फिल कर देंगे। मैंने अपना देखिए ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो कि वेरीफाइड कर लिया है। उसके बाद देखिए आधार कार्ड नंबर फिल करेंगे, रजिस्टर वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन देखिए कंप्लीट हो चुका है। आपको देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर भी प्राप्त हो जाएगा, आपके ईमेल आईडी पे भी आपको जो कि एप्लीकेशन नंबर प्राप्त हो जाएगा। जैसे ही आपके ईमेल आईडी पे जो मैसेज प्राप्त होता है आपको वहाँ पे देखिए एक लिंक देखने को मिलेगा, जिस पे आप क्लिक करके अपना अकाउंट जो है एक बार वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद देखिए प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए होम पेज देखने को मिलेगा। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसेस टू ऑनलाइन एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए candidate personal information detail fill करनी है। यहाँ पे देखिए जेंडर बताएंगे, मेल या फीमेल आप उसे जो कि सिलेक्ट करेंगे। फादर नेम फिल करेंगे, मदर नेम फिल करेंगे। आपको यहाँ पे देखिए अप्लीकेंट स्टेटस बताना है, आप सिंगल है, मैरिड है, विडो है, डिवोर्स है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। सारी चीज़ें जो है कि आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम फिल किया था, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप कैटेगरी की बात करेंगे, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, एससी तो एससी, ओबीसी तो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस तो ईडब्ल्यूएस। तो आप अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो कि अपनी कैटेगरी जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि belong to you PWD candidate, अगर आप दिव्यांग हैं तो आप उस केस में यहाँ पे जो कि यस कर सकते हैं। उसके बाद देखिए पीडब्ल्यूडी कैटेगरी बताएंगे, ओएच है, वीएच है, एचएच है या अदर है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इस तरीके से जो कि दिव्यांगता को बता सकते हैं। अगर आप दिव्यांग नहीं तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यस कीजिए, अगर आप एक्स सर्विसमैन नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है do you possess essential qualification, क्या आप अपने पास इसेंशियल क्वालिफिकेशन रखते हैं, तो हम यहाँ पे देखिए यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप वर्किंग है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे या तो guest teacher in government school under जो कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के अंतर्गत आता है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, अगर नहीं आया है तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। यहाँ से पूछा जा रहा है कि वर्किंग है आप Samagra Shiksha teacher in government school जो कि आता है चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन के अंतर्गत, तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ पे नो कर देंगे। या आपके पास देखिए सर्टिफिकेट होना चाहिए आईसीटी स्किल कोर्स का, तो उस केस में हम यहाँ पे देखिए यस करेंगे। अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो तो आप यस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपली नो कर देंगे। उसके बाद देखिए process next to address detail वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
नेक्स्ट स्टेप में देखिए हम एड्रेस, एड्रेस डिटेल जो कि फिल करेंगे। सबसे पहले कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करना है। अगर आपका विलेज है तो विलेज फिल कीजिए, पोस्ट है तो आप पोस्ट की एंट्री करेंगे, स्टेट जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं अपने स्टेट का नेम जो कि सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट देखने को मिल जाएगा तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नेम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए पिन कोड की एंट्री कर देंगे। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप यहाँ पे चेक मार्क कर देंगे, अन्यथा आप अलग अलग भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए प्रोसीड विथ क्वालिफिकेशन डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल जो कि फिल करना है। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल देखने को मिल जाएगी। एक तो आपका देखिए ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी भी बोर्ड के साथ। आपके पास देखिए बैचलर ऑफ एजुकेशन डिग्री आपके पास होनी चाहिए जो कि मिनिमम फिफ्टी परसेंट के साथ। वहीं आप जो कि सीटेट पास होने चाहिए पेपर सेकेंड। आपको देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है, ऐड न्यू क्वालिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इसे आप ओपन करेंगे, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले देखिए ग्रेजुएशन डिटेल फिल करेंगे, उसके बाद जो कि बीए डिग्री अपने आप जो कि फिल करेंगे, उसके बाद सीटेट की एंट्री करेंगे। सबसे पहले देखिए ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेते हैं। क्वालिफिकेशन नेम में देखिए अपना जो आपका ग्रेजुएशन में है बीए बीएससी जो भी है आप उसे जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। पासिंग ऑफ ईयर जो कि आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। ऑब्टेन मार्क्स आपके कितने उसे फिल करेंगे। टोटल मार्क्स की जो कि आप यहाँ पे एंट्री कर देंगे। आपका देखिए परसेंटेज था या सीजीपीए आप उसे जो मेंशन करेंगे, जैसे हमारा परसेंटेज था तो हम यहाँ पे देखिए अपना परसेंटेज फिल कर देंगे। सब्जेक्ट की बात करेंगे तो आपके ग्रेजुएशन में जितने सब्जेक्ट हैं आप जो कि फाइनल ईयर का जितना सब्जेक्ट है आप जो कि यहाँ पे मेंशन कर देंगे। यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नेम आप जो कि फिल करेंगे। देखिए डिग्री मोड आपने देखिए रेगुलर किया है, प्राइवेट किया है या डिस्टेंस लर्निंग, जैसे हमने रेगुलर क्लास किया है तो हम रेगुलर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेव क्वालिफिकेशन पे क्लिक कर देंगे। आपके क्वालिफिकेशन की संपूर्ण डिटेल देखिए आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी ग्रेजुएशन की। अगर आपको कोई त्रुटि लगती हो तो आप यहाँ पे मॉडिफाई भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। तो अब जब हम क्वालिफिकेशन को ऐड करेंगे तो ऐड न्यू वाले रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए हमारा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम बीएड की डिग्री जो कि फिल करेंगे इसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो कि बीएड आपकी जो डिग्री है उसे जो फिल करेंगे। पासिंग ऑफ ईयर जो कि आप इसे जो कि फिल यहाँ पे कर देंगे। ऑब्टेन मार्क्स कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे उसकी डिटेल आप जो यहाँ फिल करेंगे। टोटल मार्क्स फिल करेंगे। उसके बाद परसेंटेज है तो अपना परसेंटेज यहाँ पे मेंशन कर देंगे। सब्जेक्ट की एंट्री आप यहाँ पे करेंगे। यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नेम आप जो कि यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद देखिए डिग्री मोड में आप बताएंगे रेगुलर है, प्राइवेट है या डिस्टेंस लर्निंग, आप इसे जो कि सेलेक्ट करके सेव वाले उस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। बीए डिग्री देखिए हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है। ऊपर जाएंगे आप, आपको यहाँ पे सीटेट डिग्री जो कि फिल करनी है, सीटेट सेकंड पेपर फिल करना है, आप सीटेट सेकंड पेपर सेलेक्ट करेंगे। क्वालिफिकेशन नेम में देखिए आप सीटेट यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद पासिंग ऑफ ईयर कब आपने अपना सीटेट कंप्लीट किया तो उसे फिल करेंगे। यहाँ पे ऑब्टेन मार्क्स कितने नंबर आपने सीटेट में प्राप्त किया उसे फिल करेंगे। टोटल मार्क्स की जो कि आप एंट्री कर देंगे। परसेंटेज को आप जो कि यहाँ पे मेंशन कर देंगे। उसके बाद देखिए सब्जेक्ट की एंट्री आप करेंगे और जो कि नेम ऑफ बोर्ड या यूनिवर्सिटी नेम में आप जो कि यहाँ पे सी बी एस ई जो, जो कि फिल कर देंगे। इस वाले ऑप्शन में आप जो कि सीबीएसई फिल कर देंगे। सीबीएसई फिल करने के बाद देखिए डिग्री मोड में आप रेगुलर सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। हमने अपनी देखिए सारी क्वालिफिकेशन को जो है फुलफिल कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए proceed to fill ICT detail वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए आईसीटी स्किल डिटेल जो कि हमें फिल करना है। जैसा कि मैंने आपको नोटिफिकेशन में भी बता दिया है कि आईसीटी में जो कि आपके कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए जिसे आप फिल करेंगे। देखिए हमने ट्रिपल सी पास किया है, उस केस में हम अपना जो है ट्रिपल सी यहाँ पे फिल कर देंगे। इंस्टीट्यूट का नेम जो कि आप यहाँ पे फिल करेंगे, पासिंग ऑफ ईयर कब आपने अपना ट्रिपल सी कंप्लीट किया तो उसकी डिटेल, ग्रेड आप जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद रिमार्क में अगर आप कुछ लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, हम सिर्फ पास लिखेंगे। उसके बाद अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रोसीड विथ डॉक्यूमेंट अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम देखिए फोटोग्राफ अपलोड करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे और लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करेंगे। आपको यहाँ पे देखिए फॉर्मेट दिया गया है जेपीजी, पीएनजी, गिफ फाइल में जो कि आप अपना अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम साइज फोटो, सिग्नेचर और थंब का 80 केबी तक रहना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ से देखिए फोटो अपलोड करेंगे, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड कर लेंगे। फोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करने के बाद देखिए proceed to submit and review वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए रिव्यू योर ऑनलाइन एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका सारा पेज फिर से ओपन हो जाएगा। उसे नेक्स्ट करते करते आप जो कि यहाँ तक आएंगे, उसके बाद आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, I have review my application. उसके बाद देखिए प्रोसेस फॉर अंडरटेकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए कैंडिडेट अंडरटेकिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, I agree वाले ऑप्शन को जो कि चेक मार्क करेंगे। उसके बाद देखिए process to submit final application, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए फाइनल सबमिट हो चुका है। अब हमें जो कि फीस पेमेंट करना है, जो कि हमें पाँच सौ रुपये फीस जो कि शो हो रहा है। उसके बाद प्रोसेस टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में देखिए प्रोसीड फॉर पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपकी संपूर्ण डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसके बाद देखिए प्रोसेस टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम देखिए पेमेंट वाले ऑप्शन पे पहुंच रहे हैं, हमारा पेमेंट जो है कि कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि अभी भी जो कि साइट चालू हुई है, इसकी वजह से जो कि पेमेंट कंप्लीट नहीं हो हो पा रहा है। ये सर्वर प्रॉब्लम है। देखिए प्रोसेस टू फी पेमेंट वाले ऑप्शन पे देखिए हम क्लिक कर रहे हैं। इस तरह का देखिए मैसेज जो कि शो हो रहा है, हमारा पेमेंट जो कि कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। आई होप चीज़ें आप समझ गए होंगे। जैसे ही हमारा पोर्टल ओपन होता है फिर से हम जो कि अपना पेमेंट कर लेंगे। Thank you for watching this video. Thank you दोस्तों।